बंचना र्याओं मावमण है लेओं लेओं निपरी 1 लिमुणी निसमी पीसावब का टिपस्पुन लाल मृच 1डनिवट तिका निसमी निपर मिर्ज 1 घड़न 3 चाट निसमी उमक ब bipolarimm 에 rapa के लेखिकी झनल्मक ब्लाओं पवडर 2 देख multi. 2 Arab tsp ठीजτα एक थुटकी हारदी लीए congestion आधे चुटेज में एक टूरी कप के पराबर ये गार चेस पीशे लेटे मेंगे चोट चोटे पीसिस में कर देंगे जैसे यह देखें मैंने पहले चोटा से पीस करके रखावा है अब हम इसके बाकी भी स्लाइसिस ऐसे ही बना देंगे यह देखें ऐसे पहले हम इसकी स्ट्रिप्स काड लेंगे और फिर उसके बाद हम इसे चोटे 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 पीसिस में कर देंगे यह देखें चिकन को हमने चोटे चोटे क्यूबस में काट लिया है अब हम यह तमाम चीजें जो हमने मसाला जात लादा पके रुखे थे और वह हम इसमें शामिल कर देंगे यह हम पहले जाते इसमें दही लाद में मादर थे घात पाद मंड़ने हम इसमें नमक हर्दी और सुखा देंगी चाथ मसाला नमक मिर्चिया आप अपनी मर्जी से भी कम ज़्यादा कर सकते हैं अगर प्लसन पाउडर तुटा हुआ जीरा लाल मिर्च मिक्स कर देंगे इसको मैरिनेट कर रहे हैं अब आप जल्दी ज़रत तो आप जल्दी भी यूज़ कर सकते हैं मैंने क्यूंके अभी बनाने हैं इसलिए मैं इसको अभी से पकने के लिए रखनागी अब यह देखें आप यह चिकन इसमें पकने के लिए डाल ज़गी है अब इसमें हम नहीं डालेंगे क्योंके हमने इसमें दही डाला है दही अपना पानी छोड़ेगा आग अपने दम्यानी रखनी है ज्यादा तेज नहीं करनी है यह देखें अब हमारा चिकन ड्राइ हो रहा है अब इसमें हमने वन टेबल स्पून ओइल कर डाला है इसमें ज्यादा ओइल आपने नहीं शामिल करना अगर कोई पीस आपके खुड़ा पड़ा लगे तो इसको ऐसे आपने हलका हलका मैश कर लेगा यह देखें हमालों को इस तरह से मैश कर लेंगे अब यह देखें आलों तरीके से मैश हो गए है अब यह चिकन हमने पकाया था हम इसमें आलों में शामिल करते हैं अब यह हमने धन्या लिया है और यह पुदीना हमने इसको अच्छी तरह से काट लिया है त अब यह दिना रभ ब्दीना जुमने डाला था और चिकन हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे अलों के साथ अब कबाब को कोटिंग करने के लिए विए यह मैदा लिया है और इस मैदे में हम नमक डालेंगे और थोड़ा सा चाड मसाला डालेंगे ताके इसमें टेस्ट आदे अब इसको पानी टालकर इसका मिक्सर त्यार कर लेंगे और जिस्टा का बेटर हमें चाहिए होगा उतना हम इसको रेडी कलें यह देखिए मिक्सर हमारा रेडी है अब हम इसके कबाब बना ले यह देखिए कबाब आपने अपनी मर्जी से इसका साइज बना लेना है जितने आपको पसंद है यह देखिए मैंने यह कबाब त्यार कर लिया है अब मैं इसमें डिप करके अब मैं यह ब्रेड करम्स लगाऊंगी यह ब्रेड करम्स मैं घर में बनाए है मैं आपको नेक्स वीडियो में जरूर बताऊंगी कै यह ब्रेड करम्स मैंने कैसे तियार हैं आप इसी तरह से घर में तियार हैं यह देखें कबाब हमारे बनके तियार हो गए हैं अब हम इसे फ्राइब करेंगे ओल हमारा गरम हो गया है अब हम इसमें कबाब फ्राइब करना चुरू करते हैं झाल झाल अब हम इसकी साइड चेंज करेंगे अब ये हो रहे हैं अब इनोंने अपना थोड़ा थोड़ा कलर चेंज किया जब ये लाइट गोल्डन हो जाएंगे तो पर ये रेडी हो जाएंगे बहुत जादा आपने इसको पुकाना नहीं है ये देखें तब आप हमारे कितने अच्छे से गोल्डन कलर के होगे हैं कि अब हम इसे प्लेट में सब करेंगे ये देखें हमारे कबाबन के त्यार हो जब रहे हैं इसको जडूर ट्राइ कीजिए गा और चैनल को लाइक करना सब्सक्राइब करना ना पुर ज़िए गा अपटी दुआएं में याद आख़िए गाक्राक पाशाएं तुर पाक्रा लाफिस लाफिस